खांसी को कहोगे बाय बाय तो गला नहीं करेगा साएँ साएँ। और ऐसा कब होता है जब आप किसी cough syrup का उपयोग करते हैं? आपको यह जानकारी होनी चाहिए कि कौन सा cough syrup किस उपयोग में आता है, कौन सा cough syrup सूखी खांसी के लिए होता है और कौन सा cough syrup गीली यानी जो है कि बलगम वाली खांसी के लिए होता है जब सांस फूलता है। दोस्तों, आपको बता दें कि जैसा कि आप जानते हैं, इस समय सर्दी का मौसम चल रहा है और ऐसे में जो है किसी न किसी को घर में या फिर जो है कि खुद को भी कभी कभी क्या होता है कि सर्दी जुकाम के कारण जो है खांसी या छींक आना ऐसे लक्षण दिखाना शुरू हो जाते हैं। या दोस्तों, जब इस सर्दी के मौसम के बाद जब मौसम परिवर्तित होता है दोस्तों तो ऐसे में भी जो है खांसी, सर्दी जुकाम जो है इस सब के लक्षण जो है दिखने शुरू हो जाते हैं। यह जानकारी होना चाहिए कि कौन सा cough syrup किस यूज में आता है, इसका क्या उपयोग होता है। दोस्तों, आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे कुछ cough syrup लेकर के आया हूँ, जो कि सब cough syrup जो एक ही साल्ट कंपोजिशन के हैं और इसमें से कुछ generic हैं, कुछ branded हैं। Generic दोस्तों बता दें जो कि इसमें बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों की दवाइयाँ भी, जैसे Alkem company, Abbott company, Cipla company, Mankind company, Pfizer company, दोस्तों सभी बड़ी बड़ी लेबोरेटरी कंपनी देख सकते हैं। यहाँ पे जो मैं लाया हूँ, यहाँ पे जो भी cough syrup है, सब बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियों के cough syrup हैं। दोस्तों आपको यह भी बता दूंगा इस वीडियो में कि कौन सा generic है, कैसे आप generic को पहचानेंगे। बहुत लोग generic दवा नहीं पहचान पाते क्योंकि इसके रैपर पे नहीं लिखा होता है। तो आज इस वीडियो में पूरी जानकारी दे दूंगा कि कौन सी generic है, कौन सी branded है। आप जो है चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा अभी तक नहीं किए हैं तो। और दोस्तों आपको बता दें, वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप बिल्कुल भी नहीं करिएगा। आप देखिए मेरे हाथ में cough syrup है दोस्तों, ग्रिलिंक्टस देख सकते हैं। इसमें जो साल्ट कंपोजिशन क्या है दोस्तों, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन जो है क्लोरफेनिरामाइन के साथ में है दोस्तों। आप देख सकते हैं आस्था काइंड, यह भी अलग अलग नाम से सब हो सकते हैं, लेकिन सब में जो साल्ट कंपोजिशन मिला हुआ है वह क्या है, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन और जो है क्लोरफेनिरामाइन। देख सकते हैं एकदम साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों। या कुछ और एमआरपी की बात कर लें तो एमआरपी किसी की कम या ज़्यादा हो सकती है, आप अपने सुविधा अनुसार जो है आप ले सकते हो। देखिए इस यह क्या है, कोरेक्स डीएक्स डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन क्लोरफेनिरामाइन के साथ में फाइजर कंपनी की दवा है दोस्तों। दोस्तों आपको बता दें, देखिए यह syrup जो होता है सूखी खांसी के उपयोग में इसका उपयोग किया जाता है। जब भी डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन किसी भी cough syrup में रहता है तो समझ लीजिए सूखी खांसी के लिए है। और इसमें अगर क्लोरफेनिरामाइन मिला हुआ है तो नाक से पानी बहना, छींक आना या फिर गले में जो है खराश हो गया है तो दोस्तों इस सब में जो है क्लोरफेनिरामाइन बहुत अच्छा काम करता है। और दोस्तों आपको बता दें तो इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें जो है डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन और क्लोरफेनिरामाइन मिला हुआ है। इस तरह से यह syrup जो है कब सूखी खांसी के साथ साथ जो है अगर छींक आ रहा है, नाक से पानी बह रहा है, गले में खराश, तो इसमें जो है बहुत अच्छा काम करता है। एमआरपी इसकी देख सकते हैं एक सौ अड़सठ रुपये इसकी एमआरपी है दोस्तों।
और यह सिरप जो है शुगर फ्री है, डॉक्टर रेड्डी कंपनी की है दोस्तों, देख सकते हैं। दोस्तों आप देखिए जो है ये जितना मैं दिखाया हूँ अभी ग्रिलिंक्टस, आस्था काइंड, फाइजर का कोरेक्स और जो है इसमें जो है आप देख सकते हैं ये भी जेडेक्स के नाम से है डॉक्टर रेड्डी का दोस्तों। ये सब cough syrup दोस्तों क्या है, ये सब देखिए branded है। अब हम लोग दोस्तों आपको बताएंगे कि कैसे जो है इसमें generic आप कैसे पहचानेंगे और जो है branded तो मान लीजिए, चलिए देखिए branded कंपनी की ही दवा होगी, जैसे सिप्ला देख सकते हैं बहुत बड़ी कंपनी है, या कह सकते हैं एबॉट बहुत बड़ी कंपनी है, एल्केम बहुत बड़ी कंपनी है। तो आप इस कंपनी की दवा को पहचानेंगे कैसे कि इसमें कौन सी generic है? तो आज यही तरीका मैं आपको बताऊंगा कि कैसे पहचानेंगे। देखिए मेरे हाथ में इस समय रेक्सकोफ देख सकते हैं डीएक्स, इसमें भी सिप्ला कंपनी देखिए सिप्ला लिखा हुआ है यहाँ पे। और इसमें देखिए साल्ट कंपोजिशन क्या है दोस्तों, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन क्लोरफेनिरामाइन, यह भी वही काम करता है जो ये branded करते हैं दोस्तों। इसमें भी रिस्पांस generic में वही मिलेगा जितना branded में मिलेगा, क्योंकि जो इसमें कंटेंट मिला हुआ है, यह जो branded में कंटेंट मिला हुआ है वही कंटेंट इस generic में मिला हुआ है। आपको यह भी बता दे रहा हूँ कि generic क्यों है दोस्तों यह, क्योंकि कंपनी इसकी मार्केटिंग नहीं करती है, कंपनी का इस पर कोई मार्केटिंग का खर्चा नहीं गिरता है, इसलिए जो, जो है दोस्तों यह दवा generic है। और आप देख सकते हैं जो आस्था काइंड है या फिर और भी जो भी कंपनियां जिसकी मार्केटिंग करती हैं दोस्तों, उसमें कंपनी का काफ़ी खर्च गिरता है, इसलिए यह दवाइयाँ जो है branded हो जाती हैं। आप दोस्तों आपको बता दें कि आपको पहचानना कैसे है, तो दोस्तों हम लोग एक ऑनलाइन ऐप पर चलेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं बहुत सारे जो है ऑनलाइन ऐप हैं जिस पे जो है दवाइयाँ जो है बेची जाती हैं। तो दोस्तों हम लोग ऑनलाइन ऐप पर चलते हैं, उस ऑनलाइन ऐप से हम लोग देखेंगे। दोस्तों आपको एक चीज़ और बता दें, इसके रैपर पे कहीं नहीं लिखा होगा कि यह generic दवा है और इसकी कोई पहचान भी नहीं है। देखिए generic दवाइयाँ जो भी होती हैं उस पर आपको सत्तर से अस्सी परसेंट का डिस्काउंट मिलता है, लेकिन जो भी branded दवाइयाँ होती हैं उस पर जो है पंद्रह से बीस परसेंट या दस परसेंट। तो बाहर में अगर आप लेते हैं medical स्टोर से तो वहाँ पे कहीं कहीं दस परसेंट मिलता है, कहीं कहीं वो भी नहीं मिलता है। लेकिन जो भी ऑनलाइन ऐप है वहाँ से आप लेते हैं तो वहाँ पे जो है कहीं आठ परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट दिया जाता है। चलिए दोस्तों आगे गूगल पे सर्च करने से पहले एक बात और बता दूं मैं आपको कि किसी भी syrup या किसी भी दवा का उपयोग इनमें से आपको स्वयं से बिल्कुल भी नहीं करना है, डॉक्टर की सलाह से ही करना है। आपको यह जानकारी होनी चाहिए कि कौन से दवा का क्या उपयोग है और कौन सी दवा generic है, कौन सी दवा branded है, ताकि कोई डॉक्टर या medical स्टोर वाला आपको जो है generic दवा दे रहा है, आपको पता नहीं चलता है कि यह generic दवा है, आप समझते हैं कि यह branded दवा है और आप उसे एमआरपी पे पैसा देकर चले आते हैं। आइए दोस्तों अब हम लोग चलते हैं, सर्च करते हैं किसी एक दवा को और आपको दिखाता हूँ। इससे पहले हम लोग गूगल पे चलते हैं। यहाँ से दोस्तों हम लोग ट्रूमेड जो एक ऑनलाइन ऐप है इसको हम लोग सर्च कर लेते हैं। फिर दोस्तों हम लोग यहाँ से एक दवा सिप्ला कंपनी देख सकते हैं, रेस्कोफ डी एक्स cough syrup है दोस्तों। यह सिप्ला कंपनी की, सिप्ला कंपनी जैसा आप जानते हैं बहुत बड़ी कंपनी, देखिए फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट है उस पर। अब एबॉट कंपनी की दवा फैंसी ड्रिल सर्च कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए यह भी फिफ्टी परसेंट ऑफ है दोस्तों, यह एबॉट कंपनी की दवा है।
दोस्तों किसी भी दवा को आप सर्च करोगे generic दवा इस ऐप पर, अगर 50 परसेंट देखिए साफ लिखा है, अगर ऑफ है तो समझ लीजिए वह generic दवा है। लेकिन किसी भी आप branded दवा को दोस्तों इसी ऐप पे सर्च करोगे तो उस पर आपको 15-20 परसेंट से ज़्यादा डिस्काउंट नहीं मिलेगा। आइए दिखाता हूँ मैं आपको। देखिए आस्था काइंड डीएक्स, जैसा कि आप लोग जानते होंगे, नाम भी सुने होंगे, मैनकाइंड कंपनी की दवा है। दोस्तों देखिए इस पर बीस परसेंट जो है ऑफ है, केवल बीस परसेंट ही डिस्काउंट है, क्योंकि यह branded दवा है, कंपनी इसकी मार्केटिंग करती है। अगली दवा दोस्तों देख सकते हैं, हम यहाँ पे सर्च कर देते हैं ग्रीन लिंक्टस syrup, देख सकते हैं दोस्तों इस पर भी जो है branded दवा है, इस पर भी केवल बीस परसेंट का ही डिस्काउंट है।
इस वीडियो को बनाने में काफ़ी मेहनत लगा था, काफ़ी चीज़ें सर्च करनी पड़ी थी मुझे जो है दोस्तों। तो अब आप भी जो है समझ सकते हैं कि कौन सी generic दवा है, कौन सी branded दवा है। और मैंने आपको पूरा क्लियर कर दिया कि आप ऑनलाइन जाकर के कैसे जो है देख सकते हैं कि कौन सी दवा generic है, कौन सी दवा branded है। दोस्तों किसी भी branded दवा के ऊपर आपको पचास परसेंट का डिस्काउंट नहीं मिलेगा जो है, जब भी मिलेगा तो आपको जो है पंद्रह बीस परसेंट या जो है दो चार पाँच परसेंट और ज़्यादा या कम हो सकता है दोस्तों, क्योंकि कभी-कभी ऑनलाइन कंपनियां जो होती हैं वो ऑफर देती रहती हैं, तो इससे थोड़ा सा दो चार पाँच परसेंट ज़्यादा डिस्काउंट आपको मिल सकता है, लेकिन हमेशा नहीं मिलता है ऑनलाइन पर दोस्तों। तो दोस्तों अगर कोई medical स्टोर वाला या आपको डॉक्टर जो है अगर generic दवा देता है और एमआरपी पे पैसा लेता है तो आप जाइए उस दवा को ऑनलाइन पहले सर्च कर लीजिए, देख लीजिए कि उस पर डिस्काउंट अगर फिफ्टी परसेंट तो समझ जाइए कि वह generic दवा है, क्योंकि branded दवा पे जो है कभी फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट नहीं होता है। और उस डॉक्टर या medical स्टोर से सीधा बोले कि यह generic दवा है, मुझे इस पर इतना परसेंट डिस्काउंट चाहिए। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा, वीडियो को लाइक करेगा और इस वीडियो को इतना शेयर कर दीजिए कि यह वीडियो सभी लोगों के पास पहुंचे ताकि लोग अपना पैसा बचा पाएँ। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।